सो लास्ट वीडियो में हमने रैपिडिटी का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया था और you know Lorentz transformations को रैपिडिटी के टर्म्स में लिखा था। अब इस वीडियो में हम ये करेंगे कि हम Lorentz transformations के अं-, अंदर invariant रहने वाली प्रॉपर्टी को स्टडी करेंगे। सो, इससे पहले कि हम ये प्रॉपर्टी स्टडी करें, हम ये देखते हैं कि ऑर्डिनरी स्पेस के अंदर, यानी कि स्पेस टाइम की बात नहीं मैं कर रहा हूँ अभी, तमाम डायरेक्शंस अगर स्पेस की डायरेक्शंस हैं तो उसमें कौन सी प्रॉपर्टी है, सॉरी कौन सी quantity है जो कि invariant रहती है, यानी कि चेंज नहीं होती रोटेशंस के अंदर। सो सपोज़ करें कि हमारे पास एक you know two dimensional space है। Well actually you can have any number of dimensions, लेकिन अब सिर्फ स्टार्ट कर सकते हैं हम टू डायमेंशंस से। सो टू डायमेंशनल स्पेस अगर हमारे पास है ऐसे, और इसके you know coordinates को मैं कहता हूँ x one and x two, और ये दोनों के दोनों स्पेस डायरेक्शंस हैं, ठीक है। तो हम एक पॉइंट अगर लें जिसके कोऑर्डिनेट्स एक्स वन और एक्स टू हैं, तो हम एक quantity बना सकते हैं इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स से, और वो quantity ये है कि इस पॉइंट का जो पोजीशन वेक्टर है, इस पोजीशन वेक्टर की लेंथ का स्क्वायर, ठीक है। तो वो हम जानते हैं कि अगर इस वेक्टर का नाम मैं v दे दूँ तो उसको हम यूँ भी लिखते हैं कि v का नॉर्म स्क्वायर, ये सिर्फ एक नोटेशन है, इसको हम यूँ भी लिखते हैं कि एक्स वन एक्स टू, ये डेफिनेशन है इसकी, sorry x one x two multiplied by x one x two, ठीक है। तो इसका पोजीशन वेक्टर क्या था? पोजीशन वेक्टर का अगर मैं फार्मूला जो एक्सप्रेशन है अगर मैं वो लिखूँ तो वो है एक्स वन और एक्स टू। तो आप इसको इस तरह भी लिख सकते हो कि it's v transpose multiplied by v, ठीक है। अब ये जो पोजीशन वेक्टर है इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हो कि इस x one x two multiplied by this matrix multiplied by x one x two, ठीक है। ये तरीके हैं इसको लिखने के। um, लेकिन इसको अगर आप एक इस तरह से भी लिख सकते हो कि चूँकि आप ये देख सकते हो कि v one is x one, v one का मतलब है कि v का जो फर्स्ट कंपोनेंट है यानी कि ये वो एक्स वन है, और we to जो है यानी कि जो सेकंड कंपोनेंट है वो एक्स टू है। So v two is x two, right. तो अगर मैं इसको एक्सपेंड करूँ इस चीज़ को, तो मैं इसको यूँ भी लिख सकता हूँ x one x two into x one x two, right. तो इसको आप लिख सकते हो x one x two, sorry x one x one plus x two x two. इसको आप यूँ भी लिख सकते हो कि we one multi, मैं इसको स्क्वायर किसी वजह से नहीं लिख रहा हूँ अभी, multiplied by v two v two, right. लेकिन मैंने ये कहा था कि इसको आप यूँ भी लिख सकते हो x one x two x one x two, लेकिन मैं इनको पहले ही वी वन वी टू कह चुका हूँ तो उसको वी वन वी टू कह लेते हैं।
राइट। सो अब आप ये कर सकते हो कि इसको, जिस तरह मैंने पहले कहा कि आप इसको यूँ लिख सकते हो v one v two one zero zero one, ठीक है। तो ये जो मैट्रिक्स है इसको मैं अगर एम कह दूँ तो इसकी जो, अगर ये मैट्रिक्स इस पे इससे मल्टीप्लाई हो तो उसको मैं यूँ लिख सकता हूँ one zero zero one V one V two, और ये इक्वल होगा one multiplied by V one plus zero multiplied by V two, zero multiplied by V one plus V two multiplied by, sorry, one multiplied by V two. लेकिन हम ये जानते हैं कि अगर एम ये मैट्रिक्स है वन ज़ीरो ज़ीरो वन, तो इसको मैं यूँ भी लिख सकता हूँ कि it's M one one M one two M two one M two two. M one one का मतलब है कि फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम वाली एंट्री, एम वन टू का मतलब है M first row second column वाली एंट्री एंड सो ऑन। तो इसका मतलब ये है कि ये जो ये चीज़ है इसको मैं यूँ भी लिख सकता हूँ M one one into V one plus M one two into V two M two one into V one plus M two two into V two, जिसको यूँ भी लिखा जा सकता है कि ये इन दोनों में अगर आप देखो पहली टर्म के अंदर ये दोनों वन जो हैं ये सेम है और ये दोनों जो हैं ये इक्वल होते हैं हमेशा, ये और ये, ठीक है। तो इसको आप यूँ भी लिख सकते हो कि इट्स एम वन और summation on J, J can be one to two और अगेन नीचे भी बस इसकी जगह टू हो जाएगा अब, राइट। सो ये अभी तक सिर्फ आ, इनको मल्टीप्लाई करने की वजह से जो आना था वो आया है। अब अगर मैं इसको इन दोनों के प्रोडक्ट से मल्टीप्लाई करूं तो क्या बनता है? Well it will be V one V two multiplied by this product V sorry M one J V J, J is one to two और नीचे जो है वो है J can be one to two, right. अब अगर आप इसको मल्टीप्लाई करो तो आप देख सकते हो कि जो वी वन है वो इससे मल्टीप्लाई होगा और अगर मैं इसका कलर चेंज करूँ तो वी टू जो है वो इससे मल्टीप्लाई होगा। सो ये बनेगा V one multiply sorry V one multiplied by M one M J M J plus V two M two J. लेकिन इसको भी आप एक समेशन के तौर पर लिख सकते हो बिकॉज ये दोनों इक्वल हैं हमेशा और इनकी वैल्यू जो है वो वन से टू तक जाती है। तो आप इसको यूँ लिख सकते हो समेशन आई जे पे तो था ही पहले, अब आप एक और सम ले आओ आई के ऊपर, सो और दूसरा सम जो है वो जे के ऊपर। सो आई and j right इसको आप एक डबल सम के तौर पे भी लिख सकते हो कि sum over i and j और हम ये अंडरस्टूड है कि ये वन से टू तक जा रहे हैं। आप लिख भी सकते हो वन से टू तक, लेकिन अगर आप ओमिट भी कर दो तो ये अंडरस्टूड है कि ये वन से टू तक जा रहे हैं। Right right. अच्छा अब इसमें you know ये मैट्रिक्स एडिशन की तरह है बिल्कुल। तो अगर आप स्टार्ट में देखो तो मैंने इसको यूँ लिखा था कि ये जो चीज़ है वी वन वी टू ये मैट्रिक्स और मैंने कहा था कि ये इसके, इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है कि v one v two into v one v two तो ये जो है, ये है वी ट्रांसपोज और ये है वी लेकिन आप इसको अगर इस तरह लिखना चाहो तो ये है वी ट्रांसपोज ये है एम और ये है वी तो ये दोनों सेम है क्योंकि एम जो है वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, आप देख सकते हो। लेकिन इसको प्रेफर प्रेफर मैं यूँ करूँगा लिखना। V one sorry V transpose M into V is equal to ये डबल सम जो मैंने लिखा है ऊपर अभी। राइट तो ये इन स्टेप से मैं इसलिए गुजरा हूँ ताकि अगर मैं दोबारा कभी you know इस पर्टिकुलर मैट्रिक्स प्रोडक्ट को इस तरह से लिखूँ इंडिसेस की फॉर्म में आई और जे की फॉर्म में और सम की फॉर्म में तो you know you should shouldn't be confused ठीक है? और ये किसी भी मैट्रिक्स और ये किसी भी वी वेक्टर के लिए सही है। अब आ, मैंने स्टार्ट की थी वीडियो इस बात से कि हमने देखना है कि टू के टू डायमेंशनल स्पेस में वो कौन सी क्वांटिटीज़ हैं जो कि रोटेशन में invariant रहती हैं। वेल टू डायमेंशन मैंने इसलिए चुनी थी क्योंकि you know उसमें ये कंप्यूटेशन करना बड़ा आसान है। लेकिन ये जो आर्ग्यूमेंट है ये आप किसी भी डायमेंशन में कर सकते हो any number of dimensions right so फिर उस फ़र्क सिर्फ ये होगा कि आई और जे की वैल्यूज़ जो हैं ये वन से टू तक नहीं होंगी, फिर ये होंगी वन से लेके एन तक, क्योंकि आपके पास एन डायमेंशन अगर हैं तो अब वन से लेके एन तक जा सकती है आई और जे की आई और जे की वैल्यूज़ राइट सो अब मैं क्लेम ये करना चाहता हूँ कि ये जो चीज़ है ये invariant है रोटेशंस में sorry is invariant under rotations लेकिन आप ये भी देख सकते हो कि ये चूँकि you know ये इक्वल है इस चीज़ के वी ट्रांसपोज वी तो ये एक वेक्टर की लेंथ का स्क्वायर है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि वेक्टर्स की लेंथ जो है वो चेंज नहीं होती। स्क्वायर चेंज ना होना और लेंथ चेंज ना होना एक ही बात है कि वेक्टर्स की लेंथ चेंज नहीं होती रोटेशन में, जो कि बहुत ही इंट्यूटिव है कि वेक्टर अगर आप रोटेट कर दो तो उसकी लेंथ चेंज बिल्कुल भी नहीं होती है। लेकिन उसका एक मैथमेटिकल तरीका ये ये है लिखने का, जिस तरह मैंने लिखा है। तो अगर सपोज़ करो कि फोर डायमेंशनल स्पेस अगर हमारे पास है तो हमारे पास अगर एक वेक्टर है जिसके coordinates v one v two v three and v four है मैंने पहले एक्स लिखे थे और एक्स वी को आप इंटरचेंजेबली लिख सकते हो, मैं सिर्फ कन्वीनियंस के लिए नोटेशन चेंज कर रहा हूँ। सो, उसमें फोर डायमेंशनल स्पेस में अगर आप कोई रोटेशन करते हो तो जो quantity invariant रहती है वो कुछ इस तरह से है, V one, V two, V three and V four. और फिर जो मैट्रिक्स आएगा ये काफ़ी बड़ा आएगा, one zero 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 one zero zero, identity matrix है ज़ाहिर है, ज़ीरो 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 वन, और multiplied by V one, V two, V three and V four, right. तो काफ़ी क्राउच स्पेस है, मैं इसको नीचे लिख देता हूँ, V one, V two, V three and V four, right. So ये quantity invariant है। अभी तक मैंने इसको प्रूफ नहीं किया है, लेकिन इसको प्रूव करने का तरीका बड़ा आसान है। सो प्रूफ देखते हैं कि you know ये quantity invariant है रोटेशंस में। इसको प्रूफ ऐसे कर, ऐसे करते हो आप कि जो अगर आप रोटेशन मैट्रिसेस को देखो तो फॉर एग्जांपल अगर मैं टू डायमेंशंस की बात करूँ तो टू डायमेंशंस में हमने लास्ट वीडियो के अंदर रोटेशन मैट्रिक्स को डिराइव किया था और वो था कुछ इस तरह। सो, इस मैट्रिक्स की ख़ास बात यह है कि अगर आप इस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज लो तो वो है कॉस थीटा और साइन थीटा, साइन थीटा और कॉस थीटा। सो मैं क्लेम ये करना चाहता हूँ कि इसका जो ट्रांसपोज है वो इक्वल है इस इस मैट्रिक्स के इनवर्स के, यानी कि ये जो ये जो मैट्रिक्स है ये इस ऊपर वाले मैट्रिक्स का, ये जो मैट्रिक्स है इसका इनवर्स भी यही मैट्रिक्स है, यानी कि ये जो रोटेशन मैट्रिक्स है टू डायमेंशंस के अंदर इसका ट्रांसपोज और इसका इनवर्स इक्वल है, राइट। तो ऐसे ये आप चेक भी कर सकते हो, आप you know इस मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करो इस मैट्रिक्स से and you will get the identity matrix, right. So ऐसे मैट्रिसेस जिनका ट्रांसपोज उनके इनवर्स के इक्वल होता है उनको हम कहते हैं ऑर्थोगोनल मैट्रिसेस। सो अगर एक मैट्रिक्स है एम और उसका ट्रांसपोज उसके इनवर्स के इक्वल है तो इसको हम कहते हैं ऑर्थोगोनल। और हम मैंने हालांकि ये टू डायमेंशन के केस के लिए दिखाया है, but this is true for any dimensions. जितने मर्जी डायमेंशंस में आप कोई भी रोटेशन करो वो हमेशा ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स से रिप्रेजेंट होती है। तो अब अगर ये बात सही है तो हम ये प्रूव कर सकते हैं बहुत आराम से कि ये जो quantity है V transpose M into V, और एम याद रखना ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, बल्कि मैं इसको आइडेंटिटी ही लिखना शुरू कर देता हूँ आपसे, राइट। तो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, तो ये जो है ये invariant है, ये चेंज नहीं होता है you know rotations में। तो हमें ये पता है कि अगर रोटेशन है तो वो एक इस वेक्टर को किस तरह से चेंज करेगी? तो वेक्टर जो है वो मल्टीप्लाई होगा एक ऐसे मैट्रिक्स से जो कि ऑर्थोगोनल है तो m टाइम्स we और इसका ये मतलब भी है कि जो वी ट्रांसपोज है, वो हमें ट्रांसपोज वाली आइडेंटिटी लगा सकता हूँ। आपको पता है कि अगर दो मैट्रिसेस हैं ए और बी और उसका ट्रांसपोज जो है वो इक्वल होता है B transpose multiplied by A transpose right और वेक्टर भी एक मैट्रिक्स ही है right it's a matrix it's you know it's a one by many matrix sorry many by one matrix many का मतलब है जितनी डायमेंशंस हैं multiplied by one column right so इसका मतलब ये है कि मैं ये देख सकता हूँ कि ये quantity किस तरह से चेंज होगी। तो मुझे पता है कि वी ट्रांसपोज किस तरह से चेंज हुआ है। वी ट्रांसपोज चेंज हुआ है इस तरह से। Identity multiplied by V V जो है वो है ये। इस तरह से चेंज हुआ है। बट ये इक्वल है इसके। बट हमें पता है कि एम जो है वो ऑर्थोगोनल है। इसका मतलब ये है कि मैं ट्रांसपोज की जगह इन्वर्स लिख सकता हूँ। और चूँकि ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, जब ये एम से मल्टीप्लाई होगा तो एम देगा राइट और एम इन्वर्स और एम जो है वो कैंसिल हो जाते हैं। तो इसका मतलब ये है कि V transpose I times sorry identity times V जो है वो इसके इक्वल है, लेकिन ये अगेन आइडेंटिटी टाइम्स इसके इक्वल है राइट तो आप देख सकते हो कि ये invariant है रोटेशंस के अंदर। अच्छा यहाँ पे एक क्वेश्चन उठ सकता है। एक क्वेश्चन ये है कि मैं इतनी देर से ये इस तरह से क्यों लिख रहा हूँ राइट मैं सिंपली वी ट्रांसपोज वी क्यों नहीं लिखता हूँ? तो उसकी एक रीज़न है। उसकी रीज़न ये है कि ये जो बीच में मैट्रिक्स आता है, इसको आप चेंज कर सकते हो राइट और ऐसा हो सकता है कि डिफरेंट तरह के स्पेसेस के अंदर डिफरेंट तरह के स्पेसेस का मतलब है कि सपोज़ करो कि मैं ऐसी स्पेस की बात नहीं कर रहा हूँ जिसमें तमाम डायरेक्शन जो है वो स्पेस डायरेक्शन है। अगर मैं कोई कोऑर्डिनेट टाइम का कोऑर्डिनेट कर दूँ तो फिर क्या फ़र्क पड़ता है? ये डिफरेंट तरह के स्पेसेस इस तरह बना सकते हो। तो ये जो बीच वाला मैट्रिक्स है, ये चेंज हो सकता है। इसलिए मैं एक्सप्लिसिटली लिख रहा हूँ कि बीच में आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा राइट सो इस मैट इसको हम metric भी कहते हैं। ये एक और, ये एक ख़ास तरह की quantity की एग्जांपल है जिसको हम बाद में स्टडी करेंगे, जिसको हम टेंसर्स कहते हैं। तो इसको metric टेंसर भी कहा जाता है। लेकिन अभी मैं टेंसर वर्ड यूज़ नहीं करूँगा, अभी मैं सिर्फ metric यूज़ करूँगा राइट सो एक तो मैं समराइज़ करने के लिए सपोज़ करो कि आपके पास कोई स्पेस है, उसके अंदर कोई वेक्टर है वी राइट तो उस वेक्टर की जो वेक्टर की जो क्या कहते हैं कोऑर्डिनेट्स हैं या कंपोनेंट्स हैं, उनको यूज़ करके आप एक ऐसी quantity बना सकते हो जो कि इक्वल है वी ट्रांसपोज सॉरी जो कि इक्वल है V transpose identity times V के सच दैट ये चीज़ जो है, ये invariant है रोटेशंस में। रोटेशंस क्या हैं? V goes to sorry V goes to some matrix multiplied by V जबकि जहाँ पे ये मैट्रिक्स जो है, ये ऑर्थोगोनल है। तो अभी तक मैंने सिर्फ बात की है स्पेस की स्पेस में you know space का मतलब ये है कि तमाम डायरेक्शन अगर स्पेस डायरेक्शंस हैं तो उसके अंदर कौन सी quantity जो है वो invariant रहती है रोटेशंस के अंदर।
लेकिन अगर मैं इसको एक्सप्लिसिटली लिखूँ वी ट्रांसपोज वी को, और सपोज़ करो कि अभी फोर डायमेंशंस की बात करता हूँ मैं तो it's v one v two v three and v four multiplied by v1, v2, v3 and v4, right? So इसका इसको इस तरह भी लिख सकते हैं v1 square plus v2 square plus v3 square plus v4 square, right? So ये you know उसी उसी की एक रिप्रेजेंटेशन है। लेकिन मैंने इसको इस तरह से इसलिए लिखा है क्योंकि अब मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि सपोज़ करो कि अब तमाम डायरेक्शन ये फोर डायमेंशनल स्पेस ही है, लेकिन तमाम डायरेक्शन जो हैं वो स्पेस डायरेक्शंस नहीं हैं अब। अब एक डायरेक्शन जो है वो टाइम की डायरेक्शन है, जिसका मतलब ये है कि एक कोऑर्डिनेट जो है वो टाइम कोऑर्डिनेट है। और अब मैं वी के बजाय एक्स यूज़ करना शुरू करूँगा, क्योंकि मैंने वी को यूज़ करना था स्पेस के लिए, अब मैं एक्स को यूज़ करना शुरू करूँगा। तो x transpose I times x जिसको मैं यूँ भी लिख सकता हूँ, अगर बीच वाला मैट्रिक्स जो है वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, और मैंने ये कहा कि x one square x two square x three square and x four square ठीक है? अब हमें पता है कि अगर हम बात करना चाहते हैं स्पेस टाइम की, यानी कि three dimensions of space and one dimension of time तो उसको हम, उसके जो अंदर जो कोऑर्डिनेट्स हैं, उसको हमने कहा था एक्स ज़ीरो या एक्स नॉट और x one x one and x two and x three तो इनको हम इसलिए अब नाम डिफरेंट देंगे x zero x one x two and x three तो एक क्वेश्चन उठता है कि क्या ये जो पर्टिकुलर quantity है, क्या ये Lorentz transformation के अंदर invariant है? और मैं ये क्यों पूछ रहा हूँ कि ये Lorentz transformations के अंदर invariant है, वो इसलिए क्योंकि हमने देखा था कि Lorentz transformations का काफ़ी कनेक्शन है रोटेशंस के साथ they look like rotations right लेकिन हमने एक और चीज़ सीखी थी Lorentz transformations के अंदर, और वह चीज़ ये थी कि जो स्पेस डायरेक्शंस हैं या स्पेस कोऑर्डिनेट्स हैं, उनको अगर आप आई से मल्टीप्लाई करो तो वो टाइम की तरह बिहेव करते हैं राइट तो हमें पता है कि अगर हम बात कर रहे हैं एक ऐसी you know condition की सॉरी एक ऐसी you know space की जिसके अंदर एक स्पेस uh, जब मैं स्पेस कहता हूँ उसका मतलब है कि स्पेस टाइम कहना चाहिए। अगर मैं स्पेस टाइम की बात कर रहा हूँ जिसमें three dimension of space and one dimension of time है तो ये जो एक्स नॉट है ये टाइम कोऑर्डिनेट है राइट तो पहले तो आप ये चेक कर सकते हो कि क्या ये Lorentz transformation में invariant है और ये एक्सरसाइज के तौर पे आप ले सकते हो। आप इसमें Lorentz ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशंस यूज़ करो ये वाली और ये वाली हाँ, ये वाली यस और बाकी दोनों, इन दोनों को चेक करने की ज़रूरत नहीं है because x to और एक्स थ्री तो सेम है तो उनको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। और आप देख सकते हो कि एक्स नॉट स्क्वायर और x one square x naught square और x one plus x one square है, सिर्फ इसको चेक करने की ज़रूरत है। तो ये नहीं है invariant Lorentz transformations के अंदर।
तो क्वेश्चन आप ये पूछ सकते हो कि वेट, हम क्या चीज़ मिस कर रहे हैं यहाँ पे, और उसका आंसर ये है कि हमने जो लास्ट वीडियो में रियलाइजेशन की थी एंड में, वो रियलाइजेशन यूज़ करने की ज़रूरत है यहाँ पे। और वो रियलाइजेशन ये थी कि अगर आपको अगर आपको आपको स्पेस डायरेक्शन को टाइम स्पेस कोऑर्डिनेट को टाइम कोऑर्डिनेट की तरह बिहेव करवाना है तो उसको आई से मल्टीप्लाई करो। तो हम एक रफ सा गेस लगा सकते हैं और हम कहते हैं कि ओके वेट, अगर मैं एक्स नॉट जो है उसको आई टाइम्स एक्स नॉट लिखूँ, क्योंकि मैंने ये जो एक्सप्रेशन लिखा है ये वाला, ये एक्सप्रेशन ये आया तो स्पेस के एक्सप्रेशन से है, राइट। तो अगर मुझे एक कोऑर्डिनेट को टाइम कोऑर्डिनेट बनाना है तो मुझे उस कोऑर्डिनेट को आई से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखना चाहिए था और डायरेक्ट एक्स नॉट नहीं लिख देना चाहिए था। तो क्या अगर मैं ये रियलाइजेशन यूज़ करूँ तो क्या फिर जो quantity बनती है क्या वो Lorentz transformations में invariant है या नहीं है? सो उस, उसको हम चेक करते हैं। तो अगर मैं एक्स नॉट की जगह आई टाइम्स एक्स नॉट लिखूँ और एक्स वन को ऐसे ही लिखूँ तो ये बनता है obviously minus x naught square plus x one square. तो क्या ये invariant है Lorentz transformations में? वेल एक्चुअली ये है और ये चेक करना बहुत आसान है। सो चेक करते हैं कि क्या Lorentz transformations में invariant है या नहीं है। सो एक्स नॉट हम ये ट्रांसफॉर्म्ड वर्जन देखते हैं इसका, और हमने प्रूव करना है कि ये इक्वल है इसके इसके ठीक है। तो हम लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट करते हैं। सो, हमें पता है कि एक्स नॉट जो है वो इक्वल है gamma times x naught minus beta times x one. इसका मतलब ये है कि सॉरी हमने मैंने यहाँ पे माइनस डालना था, माइनस भूल गया, right. So x naught square, x naught prime, sorry x naught prime square जो है वो बनता है gamma square x naught minus beta x one square, ठीक है। और ये बनता है gamma square x naught square plus beta square x one square minus gamma beta x one. इसी तरीके से एक्स वन प्राइम जो है वो इक्वल है gamma x one minus beta x naught, और अगर मैं इसका भी स्क्वायर लूँ तो ये बनता है gamma square x one square plus beta square x naught square minus two times beta x one x naught, right. Sorry यहाँ पे I think यहाँ पे आना था two times beta x naught x one, right. तो हमने कैलकुलेट करना था ये, तो इसका मतलब ये है कि आप इसमें से ये माइनस कर दो, राइट, या फिर जिसका एक्सप्रेशन ये लिखा हुआ है नीचे, यानी कि ये जो सारा एक्सप्रेशन है इसमें से माइनस करना है ये सब कुछ, ठीक है। सो, जो सेम टर्म्स होंगी वो तो सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी ऑब्वियसली। तो हम देख सकते हैं कि एक सेम टर्म है इन दोनों में, और वो ये है minus two times beta x naught x one, वो यहाँ पे भी है, वो यहाँ पे भी है, और गैमा स्क्वायर दोनों के बाहर है, तो ये तो कैंसिल हो जाएंगे सिंपली, ठीक है। तो जो टर्म्स बचेंगी वो हैं कुछ इस तरह से, सॉरी, वो हैं इस तरह से कि गैमा स्क्वायर दोनों के बाहर है, राइट। तो x one sorry x naught square वाली जो टर्म्स हैं वो कुछ यूँ बनेगी, x naught square beta square, और यहाँ से एक्स नॉट स्क्वायर में सिर्फ ये आ रहा है तो माइनस वन कर देते हैं इसको, राइट। और एक्स वन वाली, एक्स वन स्क्वायर वाली टर्म्स जो हैं वो एक तो ये है, यानी कि सिंपली वन वन माइनस, और यहाँ पे एक्स नॉट स्क्वायर वाली टर्म जो है वो है ये, तो ये है बीटा स्क्वायर। सो हमें कुछ यूँ मिलता है कि मैं इसको इस तरह लिख सकता हूँ, minus x naught square gamma square one minus beta square plus x one square gamma square one minus beta square. लेकिन गैमा स्क्वायर क्या है, वो तो वन माइनस बीटा स्क्वायर है, राइट। इसका मतलब ये है कि ये इससे कैंसिल हो जाता है, और इसका मतलब ये है कि ये इक्वल है x naught square plus x one square, right. तो हमने ये प्रूव कर दिया है, हमने प्रूव कर दिया है कि x naught prime square plus x one prime square ये इक्वल है x naught square plus x one square के। सो, और ये तो बहुत आसान है कि एक्स टू प्राइम स्क्वायर जो है वो इक्वल होगा एक्स टू स्क्वायर के, because x two prime is equal to x two, right. और यही काम एक्स थ्री के लिए भी सही है। तो इसका मतलब ये है कि you know जो quantity Lorentz transformations में invariant रहती है वो ये है कि उसको हम कहते हैं डी एस स्क्वायर, इसको सॉरी एस स्क्वायर। सो ये quantity है minus x naught square plus x one square plus x two square plus x three square. तो ये है एक्स नॉट टाइम कोऑर्डिनेट के लिए, बाकी तमाम स्पेस कोऑर्डिनेट्स हैं, एक्स नॉट जो है ये टाइम कोऑर्डिनेट है। और अगर मैं इसको कंपेयर करूँ स्पेस वाले वर्जन से जिसमें तमाम कोऑर्डिनेट जो है वो स्पेस कोऑर्डिनेट्स थे, तो वो कुछ इस तरह से है कि इन सब के साथ प्लस साइन था, आप देख सकते हो किसी के साथ माइनस साइन नहीं है।
सो, ये डिफरेंस है स्पेस और टाइम you know cases के अंदर। लेकिन लास्ट चीज़ जो मैं करना चाहूँगा वो ये है कि इसको मैं उसी फॉर्म में लिखूँ। आपको याद होगा कि मैंने स्पेस के केस में इस फॉर्म में लिखा था इस quantity को। तो मैं अगर इसको भी इस पर्टिकुलर फॉर्म में लिखना चाहूँ तो आप बहुत आराम से देख सकते हो कि ये इक्वल है x naught x one x two और x three right multiplied by हमने देखा था कि सम मैट्रिक्स होना चाहिए और फिर multiplied by x naught x one x two and x three हमने देखा था कि स्पेस के केस में, यानी कि जब तमाम कोऑर्डिनेट स्पेस कोऑर्डिनेट्स थे तो ये मैट्रिक्स सिंपली आइडेंटिटी मैट्रिक्स था राइट लेकिन अब आप देख सकते हो कि ये माइनस वन होना चाहिए अब वन वन और वन राइट तो हुआ ये है कि जिस, इस मैट्रिक्स को मैंने कहा था कि ये है, इसको हम कहते हैं मैट्रिक सॉरी मैट्रिक राइट तो ये मैट्रिक जो है, ये डिफरेंट है स्पेस और टाइम केसेस के लिए। हुआ ये है कि जो टाइम कोऑर्डिनेट था, यानी कि एक्स नॉट उसके कॉरिस्पॉन्डिंग क्योंकि हम देख सकते हैं कि यहाँ से जब ये मल्टीप्लाई होगा एक्स नॉट तो ये सिर्फ और सिर्फ एक्स नॉट मल्टीप्लाई होगा इससे, क्योंकि बाकी जगहों पे तो ज़ीरो है और फिर वो इससे मल्टीप्लाई होगा। तो जो quantity टाइम कोऑर्डिनेट से मल्टीप्लाई होनी थी वो माइनस वन हो गई है अब, उसने एक माइनस साइन एक्वायर कर लिया है। और अगर आप स्पेस के केस में देखो, जिसमें तमाम डायरेक्शंस जो थी वो स्पेस डायरेक्शंस थी, तो जो बीच में आने वाला मैट्रिक था वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स था, राइट। तो उसमें तमाम के तमाम जो है वो प्लस साइंस थे। सो अब क्या कहते हैं, इस चीज़ को आप देख सकते हो कि ये एक डिफाइनिंग फीचर है स्पेस, एक तरह से एक डिफाइनिंग फीचर है स्पेस और टाइम कोऑर्डिनेट्स का, कि जो टाइम कोऑर्डिनेट्स होते हैं उनके आ, क्या कहते हैं कॉरेस्पॉन्डिंग जो मैट्रिक की की क्या वो आती है, एंट्री आती है, उसका साइन डिफरेंट होता है उस एंट्री से जो कि स्पेस के कॉरेस्पॉन्डिंग आती है, राइट। सो you know इस quantity को मैं दोबारा लिखना चाहूँगा because ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। So sorry, S square is x T, x का मतलब है अब ये तमाम का तमाम, सॉरी ये तमाम का तमाम वेक्टर, राइट, और ये जो है ये एक्स ट्रांसपोज होगा obviously. So x T x, लेकिन ये जो बीच में आने वाला मैट्रिक मैट्रिक्स है इसको अब हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स तो नहीं कह सकते, राइट। सो इसको हम कहते हैं ईटा। ये रैपिडिटी नहीं है, रैपिडिटी डिफरेंट चीज़ है। कुछ बार इसको कुछ जगहों पे हम देखेंगे General Relativity में इसको जी कहा जाता है, इस बीच वाले मैट्रिक्स को, लेकिन अभी मैं इसको ईटा लिखूंगा, लेकिन इसको कंफ्यूज नहीं करना रैपिडिटी से। ये मैट्रिक है, इसको हम आ, इसको हम Minkowski metric भी कहते हैं।
इनकी you know इस metric की जो रिगरस डेफिनेशन होगी वो तब हम you know introduce करेंगे जब हम टेंसर एनालिसिस पढ़ रहे होंगे बिकॉज़ ये एक टेंसर है, लेकिन अभी मैं वर्ड टेंसर यूज़ नहीं कर रहा हूँ राइट तो ये Invariant quantity है स्पेस टाइम के अंदर, यहाँ पे you know different sorry जिसमें यहाँ पे you know एक पर्टिकुलर जो डायरेक्शन है या फिर एक पर्टिकुलर कोऑर्डिनेट जो है वो टाइम कोऑर्डिनेट है और बाकी तमाम कोऑर्डिनेट्स जो हैं वो स्पेस कोऑर्डिनेट्स हैं। तो आप इसको कह सकते हो कि ये स्पेस टाइम के लिए ठीक है। और स्पेस के लिए मैंने इसको वी लिखा था ताकि मैं डिफ्रेंशिएट कर सकूँ स्पेस और टाइम के केस में। सो, वहाँ पे ये जो metric था ये आइडेंटिटी था राइट सो ये metric है यहाँ पे। सो, इस वीडियो में मैंने you know invariant quantities को इंट्रोड्यूस करना था जो कि Lorentz transformations में invariant रहती हैं। So until the next video bye.